वहीं कांग्रेस विधायक Pritam Singh ने भी विधानसभा के बजट सत्र पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। प्रीतम ने चुनाव लड़ने और कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक के मामले पर भी अपनी राय दी है, जबकि Pritam Singh ने टिहरी लोकसभा से चुनाव लड़ने से साफ इनकार कर दिया है।
सभा सत्र का चौथा दिन है, बेरोजगारी से लेकर कई मसलों पर विपक्ष सरकार को घेरेगा। सिंह जी, बहुत देर तक सत्र चल रहा है और मंत्री कई विषयों पर ऐसा दिख रहा है कि जवाब सही नहीं दे पा रहे, संतुष्ट नहीं कर पा रहे, कैसे देखते हैं?
नहीं, देखिए, मंत्रीगण जो है होमवर्क करके नहीं आ पा रहे हैं और सदन में आपने देखा कि जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उनका जवाब जो है वो पूरी तरीके से नहीं दे पा रहे हैं। अब आपने कहा कि सत्र बहुत लंबे समय तक चल रहा है। सरकार जो है विपक्ष के जो वार हैं उससे अपने आप को असहज महसूस कर रही है, इसलिए चाहती है कि सत्र जल्दी से जल्दी समाप्त हो जाए। हालत ये है, स्थिति ये है कि श्री राज्यपाल महोदय का जो है अभिभाषण होता है और उस पर चर्चा भी शुरू नहीं होती है, सरकार बजट प्रस्तुत करने का काम कर लेती है। वैसे कायदे के अनुसार तो होना चाहिए था कि राज्यपाल के अभिभाषण पर 2 दिन चर्चा होती, उसके बाद जो है आप बजट लाते, 2 दिन उस पर चर्चा होती, फिर विभागवार चर्चा होती। लेकिन बजट सत्र को भी जो है सत्ता में बैठे हुए लोग जो है पूरी तरीके से संचालित नहीं करवाना चाहते।
आज विपक्ष का क्या रुख होगा सदन में? आज भी कई महत्वपूर्ण विषय हैं, शिक्षा है, चिकित्सा है।
नहीं, आज भी जो है निश्चित रूप से हमारा प्रयास होगा, हमारी कोशिश होगी कि सरकार को हम प्रश्नकाल में भी घेरें और कार्य स्थगन के माध्यम से जो है बेरोजगार साथियों का जो दर्द है उसको भी सदन के अंदर रखने का काम करें।
Pritam Singh जी, एक राजनीतिक सवाल है। इस वक्त भारतीय जनता पार्टी या दूसरे दलों में जो लोकसभा चुनाव निकट है उसमें प्रत्याशियों के चयन की प्रक्रिया अंतिम दौर में है। कांग्रेस का भी संगठन इस पर काम कर रहा है। आपका नाम प्रमुखता से टिहरी लोकसभा सीट के लिए लिया जाता है, क्या माना जाए इस बार स्थिति क्या है?
नहीं, स्थिति का प्रश्न नहीं है, मैं राजनीतिक कारणों से चुनाव नहीं लड़ रहा हूँ।
तो आप थे Pritam Singh जी, आप वरिष्ठ नेता और विधायक हैं चकराता सीट से। इन्होंने साफ तौर पर कहा है कि टिहरी लोकसभा सीट से वो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं और सदन में जो सरकार है और उसके मंत्री वो जवाब उचित नहीं दे रहे हैं। कैमरा सहयोगी अंजीत के साथ सुदीप जैन, news1india, Dehradun.